देश की फमुक SUV वहाँ निर्मातक कमपनी महिंद्र गरेलू बजार में अपनी बेट सेलिंग SUV महिंद्र बलैरो के नए अफ़तार को पेश करने की तियारी कर रही है रिपोर्टर्स के मुताबिक कमपनी इसके नए अफ़तार पर काम कर रही है और इसे जल्दी बजार में उतार जाएगा दोस्तो खबरों के अनुसर नए SUV को बलैरो के नेक्ट जेन के नाम से भारतिय बजार में 2022 के साल में लॉंच कर जाएगा और इसे जल्दी निव जनरेशन लेटर फ्रेम चैसी पर बनाया गया है जिसके चलते कमपनीज गारी में आपको न्यू स्पोर्टी डिजाइन के साथ कई सारे न्यू जनरेशन फीजर्स और एक पावरफुल इंजन देखने को मिलेगा दोस्तो गर मात करें गारी के डिजाइन के बारे में तो उत्र ऐसा बसाया जा रहा है कि नई बलैरू में आपको न्यू ज़नरेशन डिजाइन का इस्तोमाल करा गया है जिसमें आपको गाड़ी के फ्रेंट और रिल में काफी जलद स्पोर्टी एलिमेंटस देखने को मिलेगे गाड़ी के फ्रंट में आपको न्यू प्रोजेक्टर हेडलम सेटप देखने को मिलेंगे जो कि ट्राय एरो लिटिल लब्स के साथ आने वाला है साथ ही साथ गाड़ी में आपको फ्रंट में न्यू सिगनेचर महिंद्रा की 7th फ्लोट ग्रिल देखने को मिलेंगी जो कि महिंद्रा के नए M logo के साथ आएगी साथ ही साथ इसमें आपको fog lamps integrated bumpers और rare में एक चांदर glossy black बड़ा महिंद्रा की बलैरो की बैजिंग के सद्धिक spare wheel देखने को मिलेगा जो कि गाड़ी के लुक को काफी तरह sporty और एक aggressive लुक प्रदान करभा पाने में मदद कर रहा है वहीं दोस्तों करें बात करें गाड़ी के interior features के बारे में तो आने वाली new generation महिंद्रा बलैरो का interior काफी तरह spacious और comfortable रहेगा इसमें आपको जब अधर शांदा 6 से 7 सीटर sitting capacity देखने को मिल जाएगी ऐसा बताया जा रहे है कि new महिंद्रा बलैरो में आपको शांदार connected car technology देखने को मिलेगी जो कि अब अपनी voice command के तरह पूरी गाड़ी को control कर वाएगे इसके लब गाड़ी में आपको panoramic sunroof, power steering wheel और एक शांदार 20 इंच का touchscreen infotainment system देखने को मिल जाएगा इसके लब गाड़ी में आपको JBL का sound surround system और कई सारे safety features देखने को मिलेंगे जैसे की चार airbags, ABS के साथ EBD, चार parking sensor और तीन parking camera इस कारी में आप पुछ standard safety के तोर पर देखने को मिलने वाले है जहां तक दोस्तों engine की और performance की बात है तो महिंतरा बलायरों अपनी performance के लिए सबसे ज़्यादा मानी जाती है इसे के चलते new generation model में आपको अब upgraded new BS8 मानक वाला 1.5 लिटर की शमता का 3-cylinder M-hawk diesel engine देखने को मिलेगा जो कि इस तो HP की अजिकतम पावा generate कर पानी में सक्षम है दोस्तों बताया जा रहा है new generation महिंदरा बलायरों कमपनी फिडिट CNG kit के साथ वे IP जिसकी चलते गाड़ी का mileage 20-25 km अराम से रहपानी में सक्षम होगा new generation महिंदरा बलायरों दोस्तों इस बारी launch के लिए 2022 में कमपनी launch के लिए पुरी तरीके से ready कर चुकी है और इस गाड़ी के waste model 5-10 लाग रूपे की अंदर राशी में launch करा जाएगा तो दोस्तों आपनी रहे हमें comment section मिलके जरूर बताईएगा आपको इन्यू जनरेशन बलायरों कैसी लगी इस वीडियो के like कीजेगा दोस्तों जितना हो सके वीडियो को share कीजेगा मिलते हैं अगली गाड़ी में next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद